आज की हमारी कहानी है द ग्रीडी डॉग, लालची कुत्ता। तो देखते हैं कहानी को। अ वेरी ग्रीडी डॉग, एक बहुत लालची कुत्ता, found a juicy bone to eat. तो एक बहुत लालची कुत्ता था, उसने पाया, क्या मिला उसे? अ जूसी बोन, एक रसदार हड्डी उसे मिली खाने के लिए, यानी उसे कहीं मिली। ही होल्ड की सेकंड फॉर्म होती है held. He held it tightly. Hold मतलब पकड़ना। तो इस कुत्ते ने क्या किया, उस बोन को बहुत ही टाइटली पकड़ लिया अपने मुंह में, in his mouth. And strolled. Stroll का मतलब होता है चहलकदमी करना, जैसे घूमते हैं ना हम, सैर करना। एंड स्ट्रॉल्ड टुवार्ड्स का मतलब है की ओर, a lonely place. Lonely place का मतलब हो गया कोई एकांत स्थान। तो इस कुत्ते ने क्या किया, उस हड्डी को जोर से अपने मुंह में दबाया और घूमते हुए एकांत स्थान की ओर चलने लगा। ऑन द वे, जब वो रास्ते में था तो रास्ते के दौरान, ऑन द वे का मतलब होता है रास्ते में, रास्ते के दौरान। The dog had to, had to का जब हम प्रयोग करते हैं तो इसका मतलब होता है करना पड़ा, करना पड़ता था। तो कुत्ते को क्या करना पड़ा? क्रॉस अ ब्रिज, एक पुल पार करना पड़ा। बिल्ट, अब इस पुल के बारे में बताया गया है कि पुल जो कि बना हुआ था, किसके ऊपर? Over a small stream. Stream का मतलब होता है पानी की धारा, जैसे हल्की सी कोई पानी की धारा है, तो एक छोटी सी पानी की धारा थी, उसके ऊपर एक पुल, पुल बना हुआ था, उस पुल को कुत्ते को क्रॉस करना पड़ा। वाइल, वाइल का हम प्रयोग करते हैं जब दो काम साथ-साथ चल रहे हों। वाइल क्रॉसिंग द ब्रिज, तो ब्रिज को क्रॉस करने के दौरान, पुल को पार करने के दौरान, यानी कि कुत्ता जब पुल को पार कर रहा था तब, he saw his reflection in the water. Reflection का मतलब होता है आपकी परछाई, आपका प्रतिरूप। तो जब कुत्ता पुल को पार कर रहा था तो कुत्ते ने क्या देखा? अपनी ही छाया को वाटर में देखा, अपने ही प्रतिरूप को, यानी कि कुत्ते को अपनी ही इमेज वाटर में दिखाई दी।
सीइंग इट, तो अपने ही रिफ्लेक्शन को देखकर, अपनी ही छाया को पानी में देखकर, ही थॉट, कुत्ते ने सोचा, दैट कि there was another dog with a bone in the water, कि पानी में एक कोई और दूसरा कुत्ता था जिसके पास हड्डी थी। ही थॉट यानी कि उस कुत्ते ने सोचा, that there was another dog, कि कोई दूसरा डॉग था पानी में जिसके पास एक बोन थी। How nice it would be, कितना बेहतर होगा, to take that bone away from the other dog, कि उस दूसरे कुत्ते से मैं उसकी बोन, उसकी हड्डी को छीन लूँ तो कितना बेहतर होगा। ऐसा विचार उसने अपने मन में सोचा। द ग्रीडी डॉग, तो ये जो लालची कुत्ता था, थॉट टू हिमसेल्फ, उसने मन ही मन ऐसा सोचा कि कितना अच्छा होगा कि मैं उस दूसरे कुत्ते की हड्डी को छीन लूँगा तो कितना बेहतर होगा। इन वंडरिंग सो, तो इस बात पर ऐसा सोचकर वो आश्चर्य से भर गया, है ना, बड़ा ही मज़ा आया उसे कि यार कितना बेहतर होगा अगर ऐसा हो तो। इन वंडरिंग सो, इस पर आश्चर्य करने के दौरान द डॉग स्टार्टेड बार्किंग, कुत्ते ने क्या किया, अपने रिफ्लेक्शन के ऊपर जो पानी में उसकी छाया बन रही थी उसके ऊपर भौंकना शुरू कर दिया। द डॉग स्टार्टेड बार्किंग, कुत्ते ने भौंकना शुरू कर दिया। The moment he opened his mouth, जिस क्षण उसने अपना मुंह खोला, यानी कि भौंकने के लिए जैसे ही लालची कुत्ते ने अपना मुंह खोला, द बोन, जो हड्डी उसके मुंह में थी, फाल की सेकेंड फॉर्म होती है फैल, इसका मतलब होता है गिर जाना, इनटू द वाटर, तो जो हड्डी उसके मुंह में थी वो पानी में गिर गई। थस, इस प्रकार से the greedy dog did not get any bone, जो लालची कुत्ता था उसे एक भी बोन या एक भी हड्डी नहीं मिली, and lost his bone too, और उसकी खुद की जो हड्डी उसके मुंह में दबी हुई थी उसको भी उसने खो दिया। ही फेल्ट, फील की सेकेंड फॉर्म फेल्ट, इसका मतलब होता है महसूस करना। ही फेल्ट पैथेटिक, पैथेटिक का मतलब होता है बहुत ही दयनीय, जिसकी हालत बहुत ही खराब है। तो उसने बहुत ही दयनीय महसूस किया। एंड रियलाइज्ड, और उसे ये रियलाइज हुआ, उसने ये महसूस किया क्या, हिज मिस्टेक, उसे अपनी गलती का रियलाइजेशन हुआ, उसे अपनी गलती महसूस हुई और उसने बहुत ही ज़्यादा दयनीय महसूस किया। क्या है मॉरल इस कहानी का, क्या शिक्षा मिलती है इस कहानी से?
ग्रीड ब्रिंग्स, ब्रिंग का मतलब लाना, a feeling of regret, regret का मतलब होता है पश्चाताप। तो लालच जो है पश्चाताप की फीलिंग लेकर आता है, यानी कि यदि आप लालची हैं तो रिग्रेट करने के अलावा आपके पास कुछ नहीं बचता। ग्रीड रिग्रेट लाता है। ये है इस कहानी का मॉरल, ये है इस कहानी का संदेश। तो ये थी हमारी आज की कहानी।